जारखन के हजारी बाग में इंसान और पशुप्रेम की अनोखी घटना इन दिनों इलाके में चर्चा का विशय बनी हुई है दरसल हजारी बाग की चैथी गाव में एक बच्छडा अपने मालिक की मौत पर अंतिम संसकार में शम्शान घाट पहुँच गया पर शम्शान घाट पहुँच कर खूब रोया और मालिक के शब को चूमा भी इतना ही नहीं उसने चिता पर रखे शब की अन लोगों के साथ परिक्रमा भी की और दाथ से दमा कर लकडी भी लाकर चिता पर रखी बताया जा रहा है कि वह वहाँ से तब तक नहीं हटा जब तक पार्थिव शरीर पंच्टत में विलीन नहीं हो गया एक एक शमचान घाट में जब बचली को सब के पास आकर रखाते हुए लोगों ने देखा तो पहले उसे भगानी की कोशिश की पर वे बारवार शब के पास आने लगा इसके बाद वहां मौझूद बुजूर्ग के कहने पर जब उसे शब के पास जाने दिया तो उसने शब को चूमा और फिर रभाने लगा लोगों ने बचली को इसनान कराया और इसके बाद उसे अंतिम संसकार की रस्म में शामिल कराया गया तीन माँ पहले बचड़ी को मेवालाल ने बेच दिया था, जब मेवालाल ठाकुर की मौत हो गई तो वे बचड़ा गांव पहुच गया और रोने लगा, यही नहीं उसने अर्थी पर रखे शव के माथे और पैर को चूमा और तब तक वहां से नहीं हटा जब तक उसका पार नमस्कार मैं हूं मानक गुपता, अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें, ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए जूस 24